भगवान श्रीकृष्ण की शारीरिक सम्वारचना कैसी थी? वे कैसे दिखते थे? ये सवाल शोध का विशे हो सकता है. लेकिन फिर भी हमने पुरानों की छानबिन करके यहां उनकी शारीरिक बनावतका का संक्षिप्थ वर्नन किया है. कहते हैं कि भगवान श्रीकृष्ण की देल कोमल अर्थात लड़कियों के समान मृदू थी लेकिन युद्ध के समय उनकी देल विस्तृत और कठोर हो जाती थी. जन्शृती अनुसार ऐसा माना जाता है कि ऐसा इसलिए हो जाता था क्योंकि वे योग और कलारिपटू विद् यही गुणकर्ण और द्रौपदी के शरीर में भी था. जन्शृती अनुसार कुछ लोग श्रीकृष्ण की त्वचा का रंग काला और ज्यादातर लोग श्याम रंग का मानते हैं. श्याम रंग अर्थात कुछ-कुछ काला और कुछ-कुछ नीला. मतलब काले जैसा नीला जैसा सूर्यास्त के बाद जब दिन अस्थ होने वाला रहता है तो आस्मान का रंग काले जैसा नीला हो जाता है. जन्शृती अनुसार उनका रंग न तो काला और नहीं नीला था. ये भी कि उनका रंग काला मिशृत नीला भी नहीं था. उनकी त्वचा का रंग श्याम र इस गंद को बे अपने गुबतव्यानों में छुपाने का उपक्रम करते थे यही खूबी द्रौपदी में भी थी द्रौपदी के शरीर से भी सुगंध निकलती रहती थी जो लोगों को आकर्शित करती थी सभी इस सुगंध की दीशा में देखने Лगते थे इसलिए अग्यात्वास के समय द्रौपदी को चंदन, उब्टन और एत्रादी का कार्या किया जिसके चलते उनको सेरंधरी कहा जाने लगा था माना जाता है कि श्री कृष्ण के शरीर से निकलने वाली गंदी गोपिका चंदन और कुछ-कुछ रात्रानी की सुगंध से मिलती जूलती थी अनुसार भगवान श्री कृष्ण ने जब देहत्याग किया तब उनकी देह के केश न तो श्वेथ थे और ना ही उनके शरीर पर किसी प्रकार से जुर्रियां पड़ी थी अर्थात्वे 119 वर्ष की उम्र में भी युवा जैसे ही थे ही लो दोस्तों उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिला अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली एक वीडियो के साथ जैश्री कृष्ण